नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Plant Safar चैनल में। मेरा नाम है Rohit. आज हम बात करेंगे cristmas tree के बारे में। बहुत ही खूबसूरत ये प्लांट है, इसे अरुकेरिया या मंकी पजल्स भी कहते हैं। तो इसकी देखभाल कैसे करें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा घना कैसे बनाएं, आज इसी संदर्भ में बात करेंगे। इस पौधे को अगर आप लेना चाहते हैं, नर्सरी से घर पे लाना चाहते हैं, तो आपका बेस्ट सीजन रहेगा फरवरी से अक्टूबर तक। इस दौरान इसका ग्रोइंग पीरियड रहता है। इसी समय आप इसको ला सकते हैं और इसको आप लगा दीजिए garden में, बड़ा ही सुंदर लगेगा। अगर ये ज़मीन से लगता है तो ये 30 से 40 फीट ऊंचा हो जाता है और गमले में आप इसका हाइट को मेंटेन कर सकते हैं। ये डायरेक्ट धूप में प्लांट रखने वाला नहीं होता है क्योंकि इसकी पत्तियां जल जाती हैं। तो इसके लिए आप इन डायरेक्ट सनलाइट जहां होती है वहां पर इसको आप रखिए, तभी अच्छे से ये ग्रो करता है। ये पौधे मुख्यतया पहाड़ों वाली जगहों पे, ऐसी जगह पे होते हैं। तो उसी प्रकार से इसकी मिट्टी भी बनाई जाती है। इसमें पानी को रुकना नहीं चाहिए, पानी तुरंत निकल जाए, तो इसी तरह से इसकी मिट्टी भी होनी चाहिए। मिट्टी के लिए आप garden सॉइल 50% ले लीजिए, वर्मी कंपोस्ट खाद मिला दीजिए और बजरी या बालू आप इसमें मिला दीजिए। ये इसके लिए परफेक्ट मिट्टी बनेगी। थोड़ी सी आप नीम की खली भी दे दीजिए, ज़रूरी न्यूट्रिएंट्स भी मिल जाएगा और इसमें कीड़े मकोड़े भी नहीं लगेंगे। इस पौधे में ऊपर से प्रूनिंग ना करें क्योंकि इसकी शेप बेकार हो जाती है, इसके शेप अच्छा नहीं लगता है। क्योंकि जहाँ पे आप प्रूनिंग करेंगे, कटिंग करेंगे तो वहाँ से दो शाखाएँ निकलेंगी तो इसका शेप बेकार हो जाएगा। तो इसलिए इसकी जैसे नर्सरी से लेके आते हैं वैसे ही इसको रहने दीजिए, गमले में लगा दीजिए और कोशिश करिए थोड़ा बड़े गमले में मिट्टी के पॉट में लगाइए, तो इससे एक शेप में ही बना रहेगा और धीरे-धीरे वो बड़ा हो जाएगा और घना हो जाएगा। इसकी कटिंग कभी ना करें। fertilizer के तौर पर आप इसमें वर्मी कंपोस्ट खाद दे सकते हैं और साथ में आप कॉफ़ी जो पाउडर होता है उसको लिक्विड फॉर्म में आप इसमें दे दीजिए। तो इसमें मैग्नीशियम और पोटेशियम की मात्रा उसमें होती है, तो ये पौधे उसको ज़्यादा पसंद करते हैं और इसमें बेस्ट रिजल्ट भी मिलता है। इस पौधे को वहाँ पर रखें जहाँ पे सुबह की 1 से 2 घंटे हल्की हल्की धूप आती हो या शाम की हल्की हल्की धूप आती हो, 1 से 2 घंटा। ज़्यादा धूप में इसको नहीं रखना चाहिए क्योंकि इसके रखने से क्या होता है कि इसकी पत्तियाँ जो है वो जलने लगती हैं। या तो आप वहाँ पे रखें जहाँ पे नेचुरल ब्राइट लाइट आती हो, वहाँ पे ये अच्छे से ग्रो करता है। इस पौधे को आप जहाँ पे भी रखें, आप इसे हर 15 दिन में एक बार इसको गमले को घुमाते रहिएगा। तो इससे क्या होता है, जो पत्तियाँ होती हैं वो बराबर शेप में निकलेंगी क्योंकि इसमें रोशनी जो है पर्याप्त मात्रा में लगेगी, हर तरफ रोशनी लगेगी और पत्तियाँ भी का जो शेप है वो भी अच्छा से निकल के आएगा।
इसमें पौधे में किसी प्रकार का बग्स या कीड़े मकोड़े नहीं लगते हैं, बस यह मकड़ी लग जाती है, मकड़ी के जाले लग जाते हैं। तो उसके लिए आप नीम की जो पत्तियां होती हैं उसको पानी में उबाल लीजिए और उसका जो पानी का जो छिड़काव इस पर कर दीजिए तो ये परेशानी दूर हो जाती है। बड़ा ही खूबसूरत ये पौधा है, आप जिसे ज़रूर garden में शामिल करिए। अगर आपको ये video पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए और भी प्लांट से रिलेटेड video देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।